Hi guys, welcome to Foundation College. Vedic math के Complete Course का यह है वीडियो नंबर 12, जहां पे हम सीखेंगे Square of Any Number, यानी कि इस वीडियो को देखने के बाद आप किसी भी नंबर का स्क्वायर फाइंड आउट कर सकते हैं। स्क्वायर में कई सारे मेथड हैं, इससे पहले अपने लोगों ने, अ, फोर मेथड और डिस्कस किए हुए हैं, उसको आप playlist में जाके देख सकते हैं। ये है मेथड नंबर 5, जहाँ पे हम स्क्वायर करके देखने वाले हैं किसी भी नंबर का आप स्क्वायर बहुत आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। टाइम वेस्ट ना करते हुए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं Square Any Number। अब देखो, स्क्वायर करने के लिए हमारे पास यहाँ पे हैं दो स्टेप। चलो, अ, सबसे पहला लिखते हैं, जैसे कि नॉर्मल से स्टार्ट करते हैं ना, जैसे कि अपने लोगों को स्क्वायर निकालना है 15 का स्क्वायर। 15 का स्क्वायर कैसे निकालोगे? 15 का स्क्वायर निकालने के लिए अपने लोगों को ध्यान में रखना है कि ये है हमारे पास एक नंबर, ये है हमारे पास सेकंड नंबर। सबसे पहले 1 लिखो, यहाँ पे 5 लिखो, यानी कि जो भी नंबर है उसको अलग-अलग करके लिख लो। अब दोनों का स्क्वायर करना है, दोनों का स्क्वायर करना है तो 5 का स्क्वायर करोगे क्या आएगा 25, और 1 का स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा हमारे पास 1 ही आने वाला है ना। ये था हमारे पास पहला स्टेप। दूसरा स्टेप क्या है कि जितने भी नंबर हैं, यानी कि जो यहाँ पे नंबर लिखे हुए थे, 1 यहाँ पे लिखो, 5 यहाँ पे लिखो और उसको 2 से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि 2 इंटू ए इंटू बी। तो ये क्या है, ये हमारा ए बी के फॉर्म में, ये हमारा ए, ये हमारा बी। देखो समझने की कोशिश करो, बहुत आसान है। सबसे पहले क्या करना है, दोनों नंबर का अलग-अलग से मल्टी सॉरी स्क्वायर करके देख लो। दूसरे स्टेप में क्या करना है कि जो भी नंबर है उनको आपस में मल्टीप्लाई कर दो 2 से, ठीक है। अब पहले स्टेप में जो भी चीज़ें थी, यानी कि यहाँ पे जो भी नंबर हुए थे उसको एज इट इज़ यहाँ पे लिख दो, यानी कि पहले 1 आ रहा था तो यहाँ पे 1 लिखेंगे, उसके बाद 25 आ रहा था तो 25 लिखेंगे। ये हमारा पहला नंबर आ गया। ये समझ में आया ना कैसे हुआ कि 1 पहले आ रहा था तो 1 को यहाँ पे लिख दिया, उसके बाद 25 आ रहा था तो 25 को यहाँ पे लिख दिया, ये हमारा पहला नंबर आ गया। ओके, उसके बाद इसको जब मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे आएगा 10, ये हमारा सेकंड नंबर। अब करना क्या है, पहले वाले नंबर को पुट करो, यानी कि हमारे पास नंबर है 125, ठीक है। लास्ट से जो पहला नंबर है उसके नीचे लगाएंगे क्रॉस, ओके। उसके बाद जो भी यहाँ पे आंसर आया हुआ है इसको पुट करेंगे 0 1 यानी कि 10। अब इसको कर देंगे प्लस और हमारा आंसर आ चुका है 5 7 2, 275। तो 15 का स्क्वायर क्या निकल के आ गया 275। रेफरेंस के लिए टेबल दी हुई है, यहाँ पे देख लेते हैं। तो 15 का स्क्वायर क्या है हमारे पास, अ, 225।
फिफ्टीन का square two twenty, sorry seventy नहीं, यहाँ पे टू था ना, तो टू ट्वेंटी फाइव आ गया हमारे पास फाइव का स्क्वायर। अब देखो सेम मेथड से आ, कई सारे जो नंबर्स हैं उसका अपन निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर पहले वाले में नहीं समझ में आया तो एक और करके देखते हैं। हमारे पास नंबर दिया हुआ है, मान लो कि थर्टी सेवन नंबर दिया हुआ है, थर्टी सेवन का स्क्वायर निकालना है। थर्टी सेवन का स्क्वायर कैसे निकालोगे? यहाँ पे लिखो थ्री, यहाँ पे लिखो सेवन, दोनों का करना है स्क्वायर। इसको करो, थ्री का स्क्वायर करोगे नाइन आएगा, सेवन का स्क्वायर करोगे तो फोर्टी नाइन आएगा। ध्यान क्या रखना सेकंड वाले के केस में कि जो भी आंसर आ रहा है यहाँ पे, यानी कि जो भी यहाँ पे आंसर आ रहा है ना, वो किस में आएगा हमारे पास, टू डिजिट नंबर में उसको लाना है। तो जैसे कि अगर यहाँ पे फोर आ रहा है तो उसको कन्वर्ट कर दो ज़ीरो फोर में, तो यहाँ पे क्या टू डिजिट नंबर में आना चाहिए। ये केवल समझाने के लिए नहीं, समझाने के लिए था, है ना। अब देखो, अब आगे क्या करेंगे, जो भी हमारे पास नंबर आया हुआ है उसको एज इट इज़ लिख दो। सबसे पहले नाइन आया था, उसके बाद फोर आया, फिर नाइन आया, है ना। ये हमारे पास नंबर आ गया पहला नंबर। दूसरा स्टेप क्या कहता है, दूसरा स्टेप क्या है, टू से जो भी नंबर हैं उनको आपस में मल्टीप्लाई करा दो। तो two into three into seven करोगे तो क्या आएगा हमारे पास, ये हो जाएगा सिक्स एंड सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन सिक्स जा फिफ्टी, कितना आएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सॉरी सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन सिक्स जा हो जाएगा हमारे पास फोर्टी टू। ये हमारा सेकंड नंबर है। ओके, अब इस नंबर को अपने लोग किस तरीके से फाइंड आउट करेंगे, ये दूसरा नंबर, ये पहला नंबर, तो पहले वाले नंबर को यहाँ पे लिखो नाइन फोर नाइन, एक के नीचे क्रॉस लगाना है, उसके बाद नंबर एज इट इज़ उतार दो और इसको प्लस कर दो। यहाँ पे आएगा नाइन, यहाँ पे आएगा सिक्स, यहाँ पे आएगा थर्टीन, तो one three six nine is the thirty seven का स्क्वायर क्या आएगा वन थ्री सिक्स नाइन। तो थर्टी सेवन का स्क्वायर कहाँ पे दिया हुआ है, अगर देखेंगे तो थर्टी सेवन का स्क्वायर ये हमारे पास one three six nine, same answer आ रहा है वन थ्री सिक्स नाइन, है ना। अब देखो अगर यहीं पे हमारे पास थ्री डिजिट नंबर होता तो उसको किस तरीके से करके देखते हैं, लेकिन उससे पहले एक और टू डिजिट नंबर ले लेते हैं, थोड़ा हायर नंबर ले लेते हैं, है ना। हायर नंबर ले लो एट्टी फोर, एट्टी फोर का स्क्वायर करके देखो, एट का स्क्वायर करो, फोर का स्क्वायर करो, तो एट एट जा सिक्सटी फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, हमारा नंबर बन के आ गया है सिक्स फोर वन सिक्स, ये हमारा पहला नंबर। दूसरा टू इंटू एट इंटू फोर, तो फोर टू जा एट, एट एट जा सिक्सटी फोर, है ना, ये भी सेम आ गया। ठीक है, पहला नंबर लिखो सिक्स फोर वन सिक्स, एक के नीचे क्रॉस लगाओ, उसके बाद जो नंबर है उसको लिख दो सिक्स फोर, इसको प्लस कर दो, यहाँ पे आएगा सिक्स, यहाँ पे आएगा फाइव और यहाँ पे हो जाएगा टेन, कैरी लगा one, seven zero five six आ गया हमारे पास आंसर। एट्टी फोर का स्क्वायर क्या है सेवन ज़ीरो फाइव सिक्स।
एट्टी फोर कहाँ है, eighty four seven zero five से देखो बिल्कुल सेम आ रहा है ना। अब थ्री डिजिट नंबर में कैसे करेंगे उसको देख लो एक बार। थ्री डिजिट नंबर में कैसे करोगे, मान लो कि हम लोगों ने थ्री डिजिट नंबर ले लिया कोई भी, जैसे मान लो हमने ले लिया one twenty six, okay one twenty six का स्क्वायर कैसे करोगे। अब इसको ब्रेक डाउन ऐसे करना है, एक तो ट्वेल्व में ब्रेक डाउन करोगे, एक को सिक्स में करोगे, समझे। पीछे से केवल एक, यानी कि लास्ट से केवल एक एक डिजिट उठानी है, आगे से दोनों डिजिट उठाई जाएंगे। तो टू का ट्वेल्व का स्क्वायर करोगे, फिर सिक्स का स्क्वायर करोगे, सिक्स का स्क्वायर करोगे थर्टी सिक्स आएगा, ट्वेल्व का स्क्वायर करोगे हमारे पास आएगा वन फोर्टी फोर। हमारा नंबर बन चुका है वन फोर फोर थ्री सिक्स, ये हमारा पहला नंबर। ओके, दूसरा नंबर हमारे पास क्या है, two into twelve into six, समझ गए, two into twelve into six. तो यहाँ पे क्या है, सिक्स इंटू टू हो जाएगा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व यहाँ पे भी क्या आ जाएगा हमारे पास वन फोर्टी फोर, ये हमारे पास सेकंड नंबर। अब पहले वाले नंबर के एक क्रॉस लगाएंगे लास्ट से, उसके बाद जो नंबर है उसको पुट ऑन करो वन फोर्टी फोर और इसको कर दो प्लस, हमारा आंसर है सिक्स सेवन एट फाइव वन, तो वन फाइव एट सेवन सिक्स ये हमारा आंसर आ चुका है। One five eight seven six, one twenty six का स्क्वायर क्या है करके देखते हैं ना एक बार। One twenty six into one twenty six, one five eight seven six, देखो देखो बिल्कुल सेम आ रहा है ना, वन फाइव एट सेवन सिक्स। इसी तरीके से कोई और नंबर उठा लो, कोई हायर नंबर उठा लो, थ्री डिजिट नंबर का कोई भी नंबर उठाओ, वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स, ओके, इसका स्क्वायर कैसे करेंगे। अब देखो इसका स्क्वायर अगर आपको नहीं पता है तो इसको अपने लोग तोड़ेंगे सेवनटीन के स्क्वायर में, उसके बाद तोड़ेंगे अपने लोग सिक्स के स्क्वायर में। अब अगर सेवनटीन का स्क्वायर नहीं पता तो कैसे फाइंड आउट करोगे, सेवनटीन का स्क्वायर नहीं पता तो पहले पहले वाले मेथड पे जाओ। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सेवनटीन का स्क्वायर फाइंड करेंगे। सेवनटीन का स्क्वायर कैसे फाइंड करोगे, सेवनटीन में सबसे पहले क्या करोगे, सेवनटीन को तोड़ो, एक तो वन आ गया, एक तो सेवन आ गया, तो वन का स्क्वायर सेवन का स्क्वायर, इसको लिख दो फोर्टी नाइन, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, वन का स्क्वायर वन ही होता है। उसके बाद two into one into seven करोगे, हमारे पास आंसर क्या आएगा, यहाँ पे आंसर आएगा हमारे पास फोर्टी। ओके, ये हमारा दूसरा नंबर, पहला नंबर क्या बन जाएगा वन फोर नाइन, ये हमारा पहला नंबर। अब इसमें पुट कर दोगे क्या फोर्टीन, हमारा आंसर निकल के आ जाएगा, ये आ जाएगा नाइन, ये आ जाएगा एट, ये आ जाएगा टू, टू एट्टी नाइन। एक बार देख लेते हैं सेवनटीन का स्क्वायर क्या होता है। सेवनटीन का स्क्वायर देखोगे तो क्या आ रहा है हमारे पास टू एट्टी नाइन। अब देखो कॉम्प्लेक्स चीज़ों को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ के सॉल्व किया करो तो ज़्यादा आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। अगर सेवनटीन का स्क्वायर नहीं पता तो यहाँ पे बैठा रहता है ना, तो उसी तरीके से सॉल्व करके देखो। अब ये तो बात है कि अपने लोगों ने सेवनटीन का स्क्वायर निकाल लिया, अब बात है कि अपने लोगों को वन सेवेंटी सिक्स का स्क्वायर कैसे निकालेंगे। सेवनटीन का स्क्वायर आ गया हमारे पास टू एट्टी नाइन, चलो यहाँ पे लिख देते हैं। एक नंबर है सेवनटीन, एक है हमारे पास नाइन, है ना। वन सेवेंटी सिक्स का निकालना, एक नंबर है सेवनटीन, एक नंबर है सिक्स, सिक्स का स्क्वायर, सेवनटीन का स्क्वायर, सेवनटीन का स्क्वायर फाइंड आउट कर लिया है, हमारे पास आंसर आया है टू एट्टी नाइन और सिक्स का स्क्वायर होता है थर्टी सिक्स, यानी कि हमारे पास यहाँ पे नंबर बनेगा टू एट नाइन थ्री सिक्स, ये हमारा पहला नंबर बन गया। फिर दूसरा क्या हमारे पास, two into seventeen into six, इसको करो तो क्या आएगा हमारे पास ट्वेल्व इंटू सेवनटीन। अब देखो इसको कर, इसको सॉल्व करके देखना पड़ेगा, है ना। इसको जब सॉल्व करोगे तो यहाँ पे आएगा हमारे पास टू ज़ीरो फोर। अब सिंपल पुट कर दो, यहाँ पे एक क्रॉस लगाओ, फोर ज़ीरो टू प्लस कर दो, सिक्स सेवन नाइन ज़ीरो वन, तो यहाँ आ जाएगा थ्री ज़ीरो नाइन सेवन सिक्स। देखो अगर नहीं दिख रहा है तो ऊपर कर देता हूँ ना, थ्री ज़ीरो नाइन सेवन सिक्स, ये इसका आंसर आ रहा है। एक बार करके देखते हैं, वन किसका था, one seventy six, one seven six into one seven six, three zero nine seven six, बिल्कुल सेम आंसर आ रहा है। इसी तरीके से काफ़ी और नंबर हैं जिसका आप स्क्वायर करके देख सकते हैं। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then गुड बाय।